तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Study Circle में। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं विश्व इतिहास के संदर्भ में। तो विश्व इतिहास में हमने इस वीडियो में पुनर्जागरण को कवर किया है। और पुनर्जागरण की बात करें जिसे कि renaissance कहा जाता है, जो कि यूरोप में हुआ, तो इसका शाब्दिक मतलब होता है फिर से जागना, जो कि चौदहवीं और सत्रहवीं सदी के बीच यूरोप में सांस्कृतिक धार्मिक प्रगति आंदोलन और युद्ध हुए, उनको ही पुनर्जागरण कहा जाता है। इसके परिणामस्वरूप क्या हुआ कि जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में नवीन चेतना आई और ये आंदोलन न केवल पुराने ज्ञान के उद्धार तक ही सीमित था, बल्कि इस युग में कला, साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में भी नवीन प्रयोग हुए, नए अनुसंधान हुए और ज्ञान प्राप्ति के नए नए तरीके खोजे गए और इसने परलोकवाद और धर्मवाद के स्थान पर मानवतावाद को प्रतिष्ठित किया। तो बात करें पुनर्जागरण का, तो पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ होता है बौद्धिक जागरण। और तेरह सौ ईस्वी में पुनर्जागरण की जो अरुण आभा यानी कि प्रथम आभा बोलें तो सर्वप्रथम इटली में दिखाई पड़ी, जिसका केंद्र इटली का फ्लोरेंस नगर बना। इसके अलावा चौदहवीं शताब्दी में ही यूरोप में एक नई दार्शनिक विचारधारा का जन्म हुआ, जिसे मानवतावाद कहा गया और मानवतावाद का जनक पेट्रार्क को माना जाता है। और सन चौदह सौ पैंसठ ईस्वी में गुटेनबर्ग नामक व्यक्ति ने पहला आधुनिक किस्म का छापा खोला, छापा खाना खोला और संभवतः ऐसा माना जाता है कि गुटेनबर्ग की बाइबिल जो है वो आधुनिक मुद्रण प्रणाली की सबसे पहली पुस्तक है। इसके अलावा चौदह सौ छिहत्तर ईस्वी में विलियम कैक्सटन ने इंग्लैंड में छापाखाना का विकास किया। सबसे पहले गुटेनबर्ग ने, उसके बाद चौदह सौ छिहत्तर में विलियम कैक्सटन ने इंग्लैंड में। इसके बाद बात करें कोपरनिकस की, तो इन्होंने, जिनका जो समयकाल रहता है चौदह सौ तिरपन से पंद्रह सौ तिरपन, इन्होंने ये सिद्ध किया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, न कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर। ये कोपरनिकस ने बताया। और लियोनार्डो दा विंची की बात करें, जिनका समय जो होता है चौदह सौ बावन से पंद्रह सौ उन्नीस तक, इन्होंने पानी खींचने का यंत्र, लेथ मशीन और कई अन्य औजारों का आविष्कार किया। इसके अलावा इसने शरीर विज्ञान, जीव विज्ञान, टेक्नोलॉजी और रेखागणित संबंधित अनेक खोज की। और मैरिनर्स कंपास, जो समुद्री कंपास है, उसके निर्माण से समुद्री नाविक, नाविकों ने नई भौगोलिक खोज की, जिसे पुन-, जिसने पुनर्जागरण को गति प्रदान दी। और उस समय के प्रमुख नाविक थे वास्को डी गामा, कोलंबस, मत-, मैगेलन, बार्थोलोम्बुस, कैबोज, कोर्टिस और पिजारो। और पुनर्जागरण काल में ही इटली का महान साहित्यकार, जिनका नाम दांते हैं, जिनका जो, अ, समय है बारह सौ साठ से तेरह सौ इक्कीस, इनकी जो प्रसिद्ध रचना है डिवाइन कॉमेडी, जो इनकी बहुत प्रसिद्ध रचना मानी जाती है और जिससे अक्सर सवाल पूछ लिया जाता है कि डिवाइन कॉमेडी की रचना किसने किया, तो दांते ने किया था। और ये इटली के साहित्य की एक श्रेष्ठ रचना है। और दांते को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। इसके अलावा प्रसिद्ध दार्शनिक एवं राजनीतिज्ञ मैकियावेली ने दी प्रिंस या द प्रिंस तथा द आर्ट ऑफ वार नामक पुस्तक की रचना की और मैकियावेली को इटली का चाणक्य कहा जाता है। इसके अलावा यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन के जन्मदाता के मार्टिन लूथर ने जर्मन भाषा में बाइबल का अनुवाद किया और सर्वेटीज की प्रसिद्ध रचना डॉन क्विंटोज भी पुनर्जागरण काल के समय की है। और पुनर्जागरण काल में जियोफ्री चौसर 1340 से 14 ईस्वी, इन्होंने कैंटरबरी टेल्स की रचना की, इसे अंग्रेजी काव्य का पिता कहा जाता है। जोफ्री चौसर को अंग्रेजी काव्य का पिता कहा जाता है। इसके अलावा प्रसिद्ध विद्वान टॉमस मूर, ये इंग्लैंड इंग्लैंड के हैं और इनकी प्रसिद्ध रचना यूटोपिया है, यानी कि यूटोपिया जो रचना है उसके रचनाकार टॉमस मूर हैं। इसके अलावा जो प्रसिद्ध अंग्रेजी साहित्यकार शेक्सपियर, जिनका समय जो 1564 से 1616 ईस्वी तक चलता है, ये इनकी प्रसिद्ध रचनाएँ की जो, जो हैं उसमें शामिल हैं Romeo Juliet, As You Like It, Merchant of Venice, Hamlet, Julius Caesar और मैकबेथ, ये सभी पुनर्जागरण काल की ही रचनाएँ हैं। इसके अलावा इंग्लैंड के प्रसिद्ध कवि जिनका नाम एडमंड स्पेंसर है, जिनका समय पंद्रह सौ बावन से पंद्रह सौ निन्यानवे तक रहता है, इन्होंने फेरी क्वीन की रचना की। इसके अलावा फ्रांसिस बेकन जो कि पंद्रह सौ इकसठ से सोलह सौ छः ईस्वी तक, इनको अंग्रेजी भाषा में निबंध लिखने का जन्मदाता माना जाता है फ्रांसिस बेकन को। इसके अलावा जॉन मिल्टन जो हैं ये अंग्रेजी साहित्य के महान कवि थे और इनके द्वारा काव्य ग्रंथ पैराडाइज लॉस्ट की रचना की गई थी। और लियोनार्डो दा विंची की प्रसिद्ध चित्रकारियों की अगर हम बात करें तो जिनके प्रसिद्ध चित्र हैं उसमें मोनालिसा और द लास्ट सपर है। इसके अलावा माइकल एंजेलो की जो प्रसिद्ध चित्रकारियाँ हैं इसमें शामिल हैं द लास्ट जजमेंट और द फॉल ऑफ मैन। और राफेल की प्रसिद्ध चित्रकारियों की अगर हम बात करें तो इनके जो चित्र हैं मातृत्व एवं वात्सल्य के चित्र हैं, जिसमें इनकी सर्वश्रेष्ठ कृति है कि जीसस क्राइस्ट की माता मेडोना का चित्र। इसके अलावा इरास्मस ने डच भाषा में बाइबिल का अनुवाद किया और पुनर्जागरण काल के प्रसिद्ध संगीतज्ञ जिनका नाम है पैलेस्ट्रीना, जिनका समय 1524 से पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी तक होता है, इनको आधुनिक चर्च संगीत का जन्मदाता कहा जाता है। पैलेस्ट्रीना को आधुनिक चर्च संगीत का जन्मदाता कहा जाता है। इसके अलावा भौतिकवादी दर्शन के जो कट्टर समर्थक हॉब्स थे, इनकी महान कृति लेवियांथा है जिसकी इन्होंने रचना की। इसके अलावा कोपरनिकस के सिद्धांतों को जर्मन वैज्ञानिक जॉन केपलर ने अपने गणित के प्रमाणों से साबित किया और इन्होंने यानी कि जॉन केपलर ने शंकु संबंधी नियमों का प्रतिपादन किया।
और पुनर्जागरण काल में ही नेपियर ने प्रतिफलन और स्टेविन ने दशमलव प्रणाली का विकास किया, जबकि पेंडुलम के नियमों का प्रतिपादन जो है गैलीलियो ने किया, जिसके आधार पर घड़ियों का निर्माण हुआ। और हॉलैंड के वेसेलियस ने वास्तविक शल्यक्रिया के आधार पर मानव शरीर का ठीक-ठाक वर्णन किया। इसके अलावा तत्वांतरण सिद्धांत के प्रतिपादक जॉन विक्लिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है और उनके अनुयायी जो थे वो लोलार्ड्स कहलाते थे। इसके अलावा ईसाइयों, ईसाइयों की जो प्रोटेस्टेंट धारा है उसके जनक मार्टिन लूथर थे, लूथर थे और चर्च की बुराई, बुराइयों की सच्चाई उजागर करने वाले जॉन हंस को, जॉन हस को जिंदा जला दिया गया था पुनर्जागरण काल में। तो ये था पुनर्जागरण काल से संबंधित कुछ संक्षिप्त महत्वपूर्ण तथ्य जिसे कि अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो बस यहीं तक, बाकी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।